आज का जो चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं, चैप्टर का नाम है The Lost Child और इसका हम पार्ट वन आज पढ़ेंगे। और ये जो स्टोरी है The Lost Child, इसके बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगा। ये क्या है, एक uh, बहुत ही मार्मिक कहानी है और एक ऐसी कहानी है जो सबके मन को छू जाएगी और आपके भी मन को छू जाएगी। इस एक बच्चे की कहानी है जो कि बहुत ही चंचल दिमाग का है, बहुत ही हर चीज़ उसको चाहिए होती है, पर अचानक से क्या होता है, जब वो खो जाता है तो उसको रियलाइज होता है अब उसको कुछ नहीं चाहिए और उसको सिर्फ क्या चाहिए, उसके पेरेंट्स चाहिए, उसके मदर एंड फादर उसको चाहिए। चलिए देखते हैं कहानी। इसमें क्या होता है, a child goes to a fair with his parents. एक बच्चा जो कि अपने पेरेंट्स के साथ मेले में जाता है। He is happy, बहुत खुश है वो, एंड एक्साइटेड, काफ़ी एक्साइटेड भी है, and wants the sweets and toys displayed there. और उसको वो सारी की सारी चीज़ें जो मेले में डिस्प्ले पे लगी होती हैं, मेले में दिख रही होती हैं, मिठाइयाँ, खिलौने, वो सब उसको चाहिए होती हैं। But his parents don't buy them for him. Usually it happens, जो है जितने भी पेरेंट्स होते हैं अक्सर बच्चे जो कुछ भी मांगते हैं सब कुछ तो उनको नहीं लेके देते हैं, या फिर कुछ ऐसे भी होते हैं जो उनको कुछ भी नहीं लेके देते और हमेशा हर चीज़ों के लिए डांटते रहते हैं। तो शायद यहाँ भी कुछ ऐसा ही होगा, जो मदर एंड जो फादर है शायद कुछ ऐसा ही होगा, उसकी ही बारे में कहानी है। Why then does he refuse when someone else offers them to him? तो आखिर में जब वो बच्चा अपने पेरेंट्स से सब कुछ मांगता है और वो नहीं लेके देते हैं, और जब वही चीज़ें उसको कोई दूसरा ऑफर करता है तो क्यों नहीं लेता है वो, आखिर में क्यों एक्सेप्ट नहीं करता है। चलिए कहानी में देखते हैं। It was festival of spring. ये कब का महीना था? एक्चुअली में स्प्रिंग का फेस्टिवल था, बसंत ऋतु जब आती है तो उस समय का कुछ फेस्टिवल था। From the wintry shades of narrow lanes and alleys emerged gaily clad humanity. तो गेली का मतलब अगर हम बात करें तो गेली का मतलब होता है ब्यूटीफुली। यहाँ पे आप देख सकते हैं गेली का मीनिंग दिया हुआ है। और क्लैड की मतलब जो है uh, कुछ ऐसा कह सकते हैं जैसे उससे भरा हुआ, उससे ढका हुआ, कुछ इस तरीके से। ह्यूमैनिटी का मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक्चुअली में ह्यूमैनिटी का मतलब पीपल से है, लोगों से है। तो कह रहा है ऑथर की from the wintry shades of narrow lanes and alleys, तो छोटी पतली गलियों से जो है, नैरो गलियों से, पतली गलियों से इमर्ज्ड निकलती है गेली क्लैड ह्यूमैनिटी, मतलब काफी अच्छे अच्छे कपड़े पहने हुए ब्यूटीफुल तरीके से जो है क्या करते हैं, बहुत सारे लोग वहां से निकलते हैं। सम वॉक्ड, कुछ चल रहे होते हैं, सम रोड ऑन हॉर्सेस, कुछ घोड़े पे बैठे हुए होते हैं, others sat being carried in bamboo and bullock carts, और कुछ लोग एक बैम्बू और बुलक कार्ट में बैठे हुए भी उनको कोई लेके जा रहा होता है। One little boy ran between his father's legs brimming over with life and laughter. Brimming का मतलब होता है फुल ऑफ समथिंग। तो यहाँ पे जो बच्चा है वो क्या है, full of life and laughter है। तो एक छोटा सा बच्चा होता है जो कि अपने फादर के जो है पैरों के पास जो है अक्सर दौड़ता रहता है और क्या है, बहुत ही फुल ऑफ लाइफ है, बहुत ही फुल ऑफ लाफ्टर है, काफी जो है उछल कूद करते हुए वो जा रहा है।
Come child come called his parents और उसके पेरेंट्स उसको क्या अक्सर वो जो है पीछे भी छूट जाता था तो अक्सर उसके पेरेंट्स उसको क्या बुलाते कम चाइल्ड कम बेटा जल्दी आओ, आगे आओ। His called his parents as he lagged behind जब भी वो पीछे छूट जाता था तो उसके पेरेंट्स उसको बुलाते थे। Fascinated by the toys in the shops that lined the way और आखिर में पीछे क्यों छूटता था? क्योंकि फैसिनेट होता था। किससे? टॉयज से। फैसिनेट का मतलब क्या होगा? यहाँ पे अट्रैक्ट है। वो टॉयज को देख के जो कि वहाँ के मेले के में दोनों तरफ़ दुकानों पे लगी हुई थी, शॉप्स में लगी हुई थी, उनको देख के काफ़ी बेचारा अट्रैक्ट हो जाता था और इसलिए बेचारा पीछे छूट जाता था। He hurried towards his parents और जब भी उसके पेरेंट्स उसको बुलाते थे तो फिर से दौड़ के उनके पास चला जाता था। His feet obedient to their call और उसके पैर कैसे थे? अपने उसके पेरेंट्स के जो है बुलावे के लिए क्या थे? एकदम ओबीडियंट जैसे भी बुलाते थे वो तुरंत दौड़ के उनके पास चला जाता था। His eyes still lingering on the receding toys और उसकी आँखें लिंगरिंग का मतलब होता है स्टेइंग एट अ प्लेस तो उसकी आँखें अभी भी उन्हीं खिलौने पर क्या होती है? रुकी रहती हैं। ऑन the receding toys वो खिलौने जो कि अब धीरे धीरे पीछे छूट रहे थे, क्योंकि वो चल रहा था आगे। रिसीडिंग का मतलब टू लेफ़्ट बिहाइंड या फिर टू बी लेफ़्ट बिहाइंड मतलब पीछे छूट जाना। तो जो खिलौने जब वो आगे आगे जा रहा था तो जो खिलौने पीछे छूट जा, जा रहे थे उन पे उसकी निगाहें अभी भी लिंगर कर रही थी स्टे थी उसको बहुत ध्यान से वो देख रहा था। As he came to where they had stopped to wait for him क्योंकि फिर वो कहाँ पे पहुँच जाता था जहाँ पे उसके पेरेंट्स उसके लिए खड़े हो जाते थे इंतज़ार करते थे कि वो आएगा तो फिर आगे बढ़ेंगे। He could not suppress the desire of his heart अब बेचारा बहुत कोशिश करता था कि कुछ ना मांगे, लेकिन अपने मन की इच्छाओं को जो है बेचारा सप्रेस यानी दबा नहीं पाता था वो। Even though he well knew the old cold stare of refusal in their eyes हालाँकि उसको पहले से ही पता था कि जो है उसके पिताजी ओल्ड कोल्ड मतलब वही पुराना तरीका जो है घूर के देखने का ओल्ड कोल्ड स्टेयर मतलब घूर घूर के देखने का। तो उसके पिताजी जो है अक्सर क्या करते थे उसको बहुत ही घूर के देखते थे। इस, इसका मतलब क्या होता था कि वो रिफ्यूज कर रहे हैं कि नहीं उनको वो ये चीज़ नहीं लेके देना चाहते या फिर उसको ऐसी चीज़ें नहीं मांगना चाहिए। उसको पता था कि अगर वो मांगेगा तो उसके फादर जो है वही करने वाले पर फिर भी बेचारा जो है कई बार अपने मन की इच्छाओं को दबा नहीं पाता था और मांग बैठता था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोल्ड स्टेयर का मीनिंग मैंने दिया हुआ है लैक ऑफ़ फीलिंग मतलब जो है बिना किसी फीलिंग के किसी को घूर के देखना, उसे क्या कहेंगे हम? Old cold stare. I want that toy he pleaded और फिर वो क्या कहता है? मुझे वो वाला खिलौना चाहिए। प्लेड करता है रिक्वेस्ट करता है, बहुत ही इमोशनल तरीके से मांगने की कोशिश करता है। तो प्लेडेड का मतलब होता है मेड एन इमोशनल अपील बहुत ही इमोशनल तरीके से मांगने की जब वो कोशिश करता है, कहता है, पापा, मुझे वो खिलौने चाहिए। His father looked at him red eyed और उसके पापा उसकी तरफ़ क्या करते हैं? लाल लाल आँखों से देखते हैं in his familiar tyrant's way और उसी तरीके से जो कि उनका अक्सर पुराना तरीका रहा है टायरेंट्स वे मतलब टायरेंट का मतलब होता है एक्चुअली डिक्टेटर मतलब जो काफ़ी जो है अपने मन की ही करता हो, किसी की ना सुनता हो तो उसके फादर भी कुछ ऐसे ही थे। तो वैसे हालाँकि टायरेंट का मतलब होता है अत्याचारी या फिर जो है डिक्टेटर यहाँ पे जो है एक अच्छा वर्ड हो सकता है। तो उसके पिताजी एक डिक्टेटर की तरह उसको घूर के देखते हैं, कहते हैं, नहीं, किसी तरीके से नहीं मिलेगा। His mother melted by the free spirit of the day was tender और उसकी माँ जो कि अक्सर जो है उसकी बातों से पिघल जाती थी। क्यों? क्योंकि माहौल ही कुछ ऐसा था, फ्री स्पिरिट वाला माहौल था। मेले का माहौल फ्री स्पिरिट वाला होता है उसको, वहाँ पे हर किसी को सब कुछ दिखाई पड़ती है, हर किसी को बहुत सारी चीज़ें खरीदने का मन करता है, लेने का मन करता है, उसका भी कर रहा था। और ये देख के उसकी माँ जो है काफ़ी पिघल जाती थी। Of the day and she was tender मतलब वो काफ़ी जो है टेंडर हो जाती थी। टेंडर का मतलब काइंड और वो बच्चे को देख के काफ़ी उनको दया आती थी कि शायद वो कुछ कर पाती, पर वो कुछ नहीं कर सकती थी। And giving him her finger to hold said और फिर क्या करती हैं, अपनी उंगलियाँ उसको देती हैं पकड़ाते हुए look child what is before you और उसको क्या करती, थोड़ा सा बहलाने की कोशिश करती, कहती है, अरे देखो बेटा, वो सामने क्या है तुम्हारे, वो क्या है? It was a flowering mustard field और वो क्या थे? मस्टर्ड के फील्ड थी, सरसों के क्या थे, खेत थे, जिसमें फूल लगे हुए थे। पेल लाइक मेल्टिंग गोल्ड और कैसे फूल थे उसमें से? बिल्कुल पीले पीले थे, जो कि पेल का मतलब क्या होता है? Yellow light yellow melting gold ऐसा लग रहा था कि गोल्ड क्या हो रहा हो उस पूरे खेत में मेल्ट हो रहा हो। As it swept across miles and miles of even land और वो जो उसके जो खेत थे, सरसों के खेत थे, मीलों दूर तक क्या थे, फैले हुए थे। A group of dragonflies were bustling about on their gaudy purple wings और वहाँ पे कई सारे जो है ड्रैगन फ्लाइज क्या कर रहे थे, जो है उसके ऊपर जो है हलचल कर रहे थे, खूब इधर उधर जो है उड़ रहे थे। On their gaudy purple wings तो गॉडी एक्चुअली में क्या है, एक ऐसा वर्ड है गॉडी का मतलब वेरी ब्राइट एंड शोई मतलब कुछ बहुत ही ब्राइट हो, बहुत ही चमकीला हो कुछ तो उसे क्या कहेंगे गॉडी कहेंगे। तो कैसे उनके विंग्स पर्पल विंग्स कैसे थे, बहुत ही गॉडी थे, बहुत ही बहुत ही शोवी थे। और वो क्या करते थे, उसी, उन्हीं विंग्स को जो है फ्लैप करते हुए क्या कर रहे थे, उस सरसों के खेत में जो है फूलों के ऊपर क्या कर रहे थे, मंडरा रहे थे। Intercepting the flight of a lone black bee और butterfly in search of sweetness from the flowers और अक्सर वो क्या करते थे, जब कोई जो है एक अकेली जो है ब्लैक बी या फिर कोई बटरफ्लाई वहाँ पे जो आ जाती थी तो उसके रास्ते को क्या करते थे, काटते थे, उसको रास्ते में रोकने की कोशिश करते थे। क्यों रोकते थे? वो भी क्योंकि फ्लावर्स की स्वीटनेस को वो भी थोड़ा सा चाहते थे, जो कि किसके पास या तो हो सकता है बटरफ्लाई ने कुछ ऑब्टेन किया हो या फिर हो सकता है ब्लैक बी ने ऑब्टेन किया हो। The child followed them in the air with his gaze. अब वो भी बच्चा बहुत ही ध्यान से, गेज मतलब बहुत ही ध्यान से देखना, बहुत ही ध्यान से क्या करता है और जो है ड्रैगन फ्लाइज को बहुत ही ध्यान से देखता है, किस किस तरफ उड़ रहे हैं, किस तरफ जा रहे हैं। Till one of them would still its wings and rest. और And he would try to catch it और तब तक उनको देख रहा था ध्यान से कि जब तक उनमें से एक क्या करता है, अपने विंग्स को फ्लैप करना बंद कर देता है और एक ही जगह पे रेस्ट करने लगता है, फिर वो क्या करता है, उसको पकड़ने की कोशिश करता है। But it would go fluttering लेकिन तुरंत जो है क्या करता था वो, फिर से वो उड़ना शुरू करके भाग जाता था फ्लैपिंग अपने विंग्स को फ्लैप करते हुए अप इनटू the air हवा में उड़ जाता था। When he had almost caught in in his hands और ऐसा तब होता था अक्सर जब वो बिल्कुल उसको पकड़ने ही वाला था अपने हाथों में, तभी अक्सर क्या होता था वो ड्रैगन फ्लाइज जो है उड़ जाते थे। Then his mother gave a cautionary call और तभी फिर उसकी मदर फिर से उसको जो है क्या करती है कॉशनरी मतलब जो है फिर से बुलाने का जो है कॉल होता है come child come come on to the footpath तो कहिए बेटा चलो जल्दी आ जाओ आ जाओ फुटपाथ पे, फिर हम लोग को आगे बढ़ना है। He ran towards his parents gaily and walked abreast of them for a while. और फिर वो अपने पेरेंट्स की तरफ बहुत ही ब्यूटीफुली, बहुत ही खुशी खुशी उनके तरफ बढ़ता है। Abreast of them, side by side. Abreast का मतलब क्या होता है? साइड बाय साइड मतलब उनके बगल बगल में। Of them for a while, और उनके बगल में थोड़ी देर तक उनके, वॉक्ड एब्रीस्ट का मतलब उनके बगल बगल में थोड़ी देर तक वो चलता है। Being however soon left behind, लेकिन थोड़ी ही देर में फिर से बेचारा पीछे छूट जाता है। Attracted by the little insects, और वो जो छोटे छोटे इंसेक्ट्स थे जिनको देख रहा था उनकी तरफ बेचारा अट्रैक्ट होके फिर से जो है आ, क्या होता है, पीछे छूट जाता है। And worms along the footpath, और ये कौन से थे जो कि फुटपाथ के किनारे थे। That were teeming out from their hiding places, जो कि क्या कर रहे थे, ग्रुप में बाहर निकले हुए थे। कहाँ से? अपने हाइडिंग प्लेसेस से, टू एंजॉय the sunshine, धूप को थोड़ा सा एंजॉय करने के लिए निकले थे, जो कि फुटपाथ के किनारे धीरे धीरे एक ग्रुप में जा रहे थे। उनको देख के बेचारा फिर से पीछे छूट जाता है। कम चाइल्ड कम, फिर से जो है उसके पेरेंट्स उसको बुलाते हैं। His parents called from the shade of a grove, और उसके पेरेंट्स उसको फिर से इस बार बुलाते हैं। इस बार वो कहाँ पे है, जो है ग्रूव के पास में। ग्रूव का मतलब होता है ग्रुप ऑफ ट्रीज, मतलब जहाँ पे बहुत सारे पेड़ एक साथ में लगे हुए हैं, उस जगह से क्या करते हैं, वहाँ पे पेरेंट्स उसके बैठ गए हैं या फिर रेस्ट कर रहे हैं। Where they had seated themselves on the edge of a well, जहाँ पे वो कहाँ पे बैठे हुए हैं, एक वेल के किनारे जो है उसके ऊपर जो चारों तरफ बना होता है ईंट का, उसी पे वो बैठे हुए हैं और वहीं से बुलाते हैं, कम चाइल्ड कम। और फिर उसके बाद जो है बच्चा फिर से दौड़ के उनके पास जाता है। ही रैन टुवर्ड्स देम, और फिर वो क्या करता है, उनकी तरफ दौड़ता है। A shower of young flowers fell upon the child as he entered the grove, और जैसे ही वो उन पेड़ों के ग्रुप में जो है एंटर करता है, ग्रुप में एंटर करता है, तो ढेर सारे फूल जो है उसके दौड़ने की वजह से, थोड़ी हलचल की वजह से क्या होता है, उसके ऊपर फूल गिरने लगते हैं। एंड फॉरगेटिंग हिज पेरेंट्स, और अपने पेरेंट्स को भूलते हुए भूल जाता है कि वहां पे जब उसके ऊपर फूल गिरने लगते हैं तो बेचारा अपने पेरेंट्स को भूल जाता है कि वो किसके पास जा रहा था। He began to gather the raining petals in his hands, और फिर क्या करता है वो जो फूलों की जो पंखुड़ियां हैं, पेटल्स हैं जो गिर रही हैं, उसको बेचारा कलेक्ट करने में फिर से लग जाता है। But lo he heard the cooing of doves, और तभी वो अचानक से क्या सुनता है, लो एक साउंड, एक साउंड किसका साउंड है वो, जो कि डव्स का साउंड है, जो डव जो कू कर रही थी।
जैसे उसने सुना and ran towards his parents shouting the dove the dove और फिर अपने पेरेंट्स की तरफ़ दौड़ते हुए, चिल्लाते हुए जो है दौड़ता है। डव उसने क्या देख लिया? जो है डव पक्षी को देखा है। The raining petals dropped from his forgotten hands और अब बेचारा फिर से भूल गया है कि वो आखिर में कुछ कलेक्ट किया हुआ था और वो उसके हाथ से जो पेटल्स थे जो उसने कलेक्ट किया था वो बेचारे फिर से जो है सब नीचे गिर जाते हैं। कम चाइल्ड कम और फिर उसके पेरेंट्स जो है क्या करते हैं, फिर से उसको बुलाते हैं। आ जाओ बेटा, आ जाओ। They call to the child वो उसको बुला लेते हैं, अपने बच्चे को बुलाते हैं who had now gone running in wild capers round the banyan tree wild capers का मतलब होता है dance or run around and gathering him up they look took the narrow winding footpath अब वो बेचारा क्या करता है, फिर से जो है जो बेनियन ट्री है उसके चारों तरफ़ क्या करता है, डांस करते हुए दौड़ता है। And gathering him up they took the narrow तो उसके पेरेंट्स उसको फिर से बुलाते हैं, बेटा चलो आ जाओ, जल्दी आ जाओ। और उसको लेते हुए अपने साथ फिर से क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। They took the narrow winding path जो पतला सा रास्ता है जो कि इधर उधर जिगजैग तरीके से मुड़ता है, उस रास्ते को पकड़ के वो जो है फिर से आगे बढ़ते हैं which led to the fair जो कि मेले की तरफ़ बढ़ रहा था थ्रू दी मस्टर्ड फील्ड्स जो कि मस्टर्ड के फ़ील्ड से, खेतों से होके हुए गुजर रहा था और आगे मेले की तरफ़ जा रहा था। As they neared the village the child could see many other footpaths और जब वो गाँव के किनारे पहुँचे तो बच्चा बहुत सारे फुटपाथ वहाँ पे देख सकता था। फुल ऑफ़ थ्रॉन्ग्स जिसपे क्या थी? बहुत सारी जो है भीड़ थी। थ्रॉन्ग का मतलब क्या होता है? क्राउड मतलब बहुत सारी भीड़ थी। Converging to the whirlpool of the fair converging मतलब इंटरसेक्ट करना होता है। वर्लपूल मतलब a quickly rotating mass of people जहाँ पे मतलब बहुत सारे लोग एक दूसरे को क्रिस क्रॉस करते हुए आगे बढ़ रहे थे। कोई कहीं से, कोई किसी डायरेक्शन से आ रहा था, कोई किसी डायरेक्शन से आ रहा था। चूँकि मेला था, भीड़ बहुत ज़्यादा थी तो अक्सर क्या कर रहे थे लोग एक दूसरे को कन्वर्ज करते हुए इंटरसेक्ट करते हुए जो है आगे बढ़ रहे थे। वर्लपूल का मतलब a quickly rotating mass of people मतलब ढेर सारे लोग जो है, जो अक्सर जो है क्या कर रहे हो, चल रहे हो मूव कर रहे हो। And felt at once repelled and fascinated by the confusion of the world he was entering और उसको उस समय क्या होता है एक अजीब ही फीलिंग होती है मतलब उसको थोड़ा सा रिपल्सन भी फील होता है और थोड़ा सा फैसिनेशन यानी अट्रैक्शन भी फील फील होता है। किस बात को लेके? By the confusion of the world he was entering क्योंकि वो काफ़ी इस, जिस दुनिया में एंटर कर रहा था उसके बारे में काफ़ी कंफ्यूज था कि यहाँ पे क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है। इसके बारे में काफ़ी जो है उसको कंफ्यूजन था तो उसको कभी थोड़ा सा रिपल्सन भी होता था तो कभी कभी थोड़ा थोड़ा अट्रैक्शन भी होता था उसके बारे में। A sweet meat seller hawked और तभी वहाँ पे एक हलवाई जो है क्या कर रहा था हॉक कर रहा था, चिल्ला रहा था मतलब जो है आ, कुछ लिए हुए था अपने हाथ में और जो है लोग चिल्ला रहा था क्या गुलाब जामुन गुलाब जामुन गुलाब जामुन बेच रहा था रसगुल्ला बर्फ़ी जलेबी। और क्या क्या बेच रहा था? गुलाब जामुन रसगुल्ला बर्फ़ी जलेबी।
At the corner of the entrance and a crowd pressed round his counter at the foot of an architecture of many colour sweets और वो कहाँ पे था एक्चुअली में? एक जहाँ पे एक एंट्रेंस के एकदम कॉर्नर में था, कहीं रास्ते का जो कोई गली का कोई एंट्रेंस रहा होगा उसके जस्ट कॉर्नर पे ही वो मिठाई वाला था। और वहाँ पे बहुत सारे लोगों ने क्या किया था, उसको घेर कर रखा था, बहुत सारी क्राउड थी। प्रेस्ड राउंड हिज काउंटर, जो उसके काउंटर के चारों तरफ उसको क्या किए थे, घेरे हुए थे। At the foot of an architecture of many coloured sweets, और जहाँ पे क्या थी, बहुत सारी कलरफुल स्वीट्स का कुछ जो है छोटा सा एक आर्किटेक्ट मतलब जो है कुछ बनाया हुआ था, कुछ शेप टाइप का बनाया हुआ था, और उसी के चारों तरफ क्या कहते हैं, बहुत सारे लोग खड़े थे। Decorated with leaves of silver and gold, जिसको उसने क्या किया था, कुछ सिल्वर और गोल्ड की जो है लीव से क्या किया था उसने डेकोरेट किया हुआ था। The child stared open eyed and his mouth watered for the barfi. अब बेचारा जो है एकदम बहुत ही आंखें फाड़ फाड़ के बहुत ही बड़ी बड़ी आंखों से उसको जो है बेचारा देख रहा था और उसके मुंह में पानी भी आ रहा था। किसके लिए? बर्फी के लिए। Barfi that was his favourite. Barfi क्या थी उसकी? फेवरेट थी। Sweet. I want that barfi. अब वो बेचारा फिर से अपने मन को रोक नहीं पाता है और कहता है मुझे वो बर्फी चाहिए। ही स्लोली मर्मर्ड, और फिर वो फिर एक्चुअली में ये जो बात कहता है, मर्मर का मतलब होता है बहुत ही लो वॉइस में कुछ बोलना, say something in a low voice. तो बहुत ही लो वॉइस में क्या करता है, बोलता है मुझे वो बर्फी चाहिए। But he half knew as he begged that his plea would not be heeded. लेकिन उसको पता था, ये बात पता थी उसको, आधे मन से उस, उसने ऐसा कहा था, और क्यों उसको पता थी क्योंकि जो भी वो बेग कर रहा है, जो भी मांग रहा है, वो उसकी जो प्लिया है, जो रिक्वेस्ट है, उसके ऊपर कोई ध्यान देने वाला नहीं है। हीडेड का मतलब ध्यान देना, because his parents would say he was greedy, क्योंकि उसके पेरेंट्स उसको क्या कहने वाले हैं, वो बहुत लालची हो गया है। So without waiting for an answer he moved on, और इसलिए किसी आंसर का इंतजार किए बिना वो बेचारा आगे बढ़ गया। अ फ्लावर सेलर हॉक्ड, और तभी जब आगे बढ़ता है तो वहां पे क्या देखा उसने, एक जो है फूल बेचने वाला जो है वहां पे फूल बेच रहा था। अ गार्लैंड ऑफ गुलमोहर, गुलमोहर के हार बना के रखे हुए थे उसने। अ गार्लैंड ऑफ गुलमोहर, वो यही चिल्ला रहा था, garland of gulmohar, garland of gulmohar. The child seemed irresistibly drawn, अब बेचारे को बिल्कुल भी जो है अपने आप को रोक नहीं पा रहा था। इरेसिस्टिबली मतलब अपने आप को रेजिस्ट नहीं कर पा रहा था, अपने आप को रोक नहीं पा रहा था, और एकदम उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा था, फूलों की तरफ, फूलों की माला की तरफ। He went towards the back basket where the flowers lay heaped and half murmured. अब वो क्या करता है, फूलों की टोकरी के पास जाता है और फिर जहाँ पे फूलों का ढेर लगा हुआ होता है, और फिर धीरे से अपने मतलब बहुत ही दबी सी आवाज में कहता है, I want that garland, मुझे वो वाला garland, मुझे वो वाली माला चाहिए। But he well knew his parents would refuse, लेकिन उसको पहले से सब कुछ पता था कि उसके पेरेंट्स उसको ले के देने वाले नहीं हैं। To buy him those flowers, वो उसको वो फूल जो है खरीदने से मना करेंगे, because they would say that they were cheap, क्योंकि वो यही कहेंगे कि वो सब सस्ते हैं, उसको खरीद के क्या करोगे। So without waiting for an answer he moved on, और इस बार भी बेचारे ने किसी आंसर का इंतजार किए बिना वो बेचारा फिर से आगे बढ़ा। A man stood holding a pole with yellow, red, green and purple balloons flying from it. और आगे जब बढ़ता है तो क्या देखता है, एक आदमी जो है एक येलो कलर का पोल अपने हाथ में पकड़े हुए है और उसे बहुत से एक पोल पकड़ा हुआ है अपने हाथ में और उस पर बहुत सारे yellow, red, green and purple colour के क्या है बलून्स उसके ऊपर जो है लगे हुए हैं जो कि उड़ रहे हैं। The child was simply carried away, और इस बार बेचारा बिल्कुल एकदम उसका मन उसकी तरफ खींच ही जाता है, अपने आप को नहीं रोक पाता है। कैरिड अवे मतलब खींच जाना। By the rainbow glory of their silken colours, जो कि एकदम रेनबो की तरह जो अपने सिल्की कलर्स उनके कैसे क्या फॉर्म कर रहे थे, एक रेनबो फॉर्म कर रहे थे, और उनकी तरफ बेचारा खींच जाता, अट्रैक्ट हो जाता है। And he was filled with an overwhelming desire to possess them all. अब बेचारा ओवरवेलमिंग का मतलब वेरी ग्रेट इन अमाउंट, मतलब उसकी बहुत ही ज्यादा इच्छा होती है। अब वो चाहता है कि वो सारे के सारे जो है बलून उसके पास होते तो कितना अच्छा होता। But he well knew his parents would never buy him, लेकिन उसको सब पता था कि उसके पेरेंट्स उसको खरीद के देने वाले नहीं है। That balloons because they would say he was too old to play with such toys, क्योंकि उसको पता था कि वो क्या कहने वाले हैं कि वो बहुत ही बड़ा हो चुका है, अब वो बलून से खेलेगा। ऐसा होता है कि मान लो अगर बच्चे बड़े हो गए और कभी बलून से खेलने की जिद करे तो पेरेंट्स उनको बोलते हैं ये तो, ये तो बच्चे खेलते हैं, तुम क्या करोगे खेल के। So he walked on farther, और इसलिए फिर से बेचारा जो है आगे बढ़ जाता है। A snake charmer stood playing a flute, और फिर आगे क्या दिखता है, एक सपेरा जो है क्या कर रहा था, जो है अपनी बीन बजा रहा था। और a snake which coiled itself in a basket, और एक स्नेक जो कि एक टोकरी में था, क्वाइल शेप में था, क्वाइल मतलब ट्विस्टेड इन अ लूप, एक लूप के शेप में क्वाइल जो है बास्केट में था। Its head raised in a graceful bend, और उसका सर क्या था, एकदम बहुत ही ग्रेसफुल तरीके से, ब्यूटीफुल तरीके से उठा हुआ था। Like the neck of a swan, और उसका सर कैसा हुआ था, जैसे स्वान का सर क्या होता है, उठा हुआ होता है। While the music stole into its visible ears like the gentle rippling of an invisible waterfall, और जब वो उस तरीके से वो स्नेक जो है अपना सर उठा के वहां पे क्वाइल्ड तरीके से जो उस बास्केट में खड़ा था, तो म्यूजिक जो उसकी जो सपेरा जो बीन बजा रहा था उसके इनविजिबल कानों पे इस तरीके से पड़ रहे थे जैसे कि कोई बहुत ही जेंटल जो है वाटरफॉल की जो है बूंदें कहीं पे पड़ रही हो धीरे धीरे क्या कर रही हो, गिर रही हो। रिपलिंग मतलब फ्लो ऑफ़ वाटर मतलब जो है, जो वाटरफॉल की जो पानी था, वो क्या हो, बहुत धीरे धीरे तरीके से जब बह रहा हो तो उसका जो उस तरीके का म्यूज़िक होगा, कुछ उसके कानों में भी बीन की म्यूज़िक उसी तरीके से पड़ रही थी। The child went towards the snake charmer अब बच्चा जो है स्नेक चार्मर की तरफ़ बढ़ता है। But knowing his parents had forbidden him to hear such coarse music लेकिन उसको पता था कि उसके पेरेंट्स ने उसको बहुत पहल, पहली बार कई बार भी उसको मना कर चुके हैं इस तरीके के कोर्स मतलब हार्स और रफ कोर्स का मतलब क्या होता है? हार्स फॉरबिडन मतलब बैंड और कोर्स का मतलब हाफ़ रफ और हार्श साउंड तो बीन की साउंड थोड़ी रफ या फिर हार्स होती है तो उसको पता था कि उसके पेरेंट्स पहले ही उसको कई बार मना कर चुके हैं कि ऐसे रफ साउंड और ऐसे हार्ड साउंड उसको नहीं सुनने चाहिए। As the snake charmer played जिस तरीके का साउंड जो है स्नेक चार्मर यानी सपेरा बजा रहा था। ही प्रोसीडेड फर्दर और इसलिए बेचारा फिर से आगे बढ़ गया। There was a round about in full swing और जब वो आगे बढ़ता है तो वहाँ पे देखता है एक झूला जो है वहाँ पे क्या था, एकदम पूरे स्विंग में क्या कर रहा था, घूम रहा था। Men women and children carried away in a whirling motion और उस पर कई मेन कई वुमेन और कई चिल्ड्रन जो है उस पर बैठे हुए थे जो कि क्या कर रहे थे, घूम रहे थे round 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 shrieked and cried और क्या कर रहे थे, चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे। श्रीक्ड एंड क्राइड का मतलब चीख रहे, चीखना और चिल्लाना। विद डिजी लाफ्टर और कैसे, किस तरीके की उनकी हँसी थी? डिजी डिजी का मतलब जो है स्पिनिंग सेंसेशन की वजह से जो हम फील करते हैं ना, चक्कर आना कह सकते हो। तो कुछ जो है बेचारा लोगों को चक्कर भी आ रहे थे, लेकिन फिर भी काफ़ी जो है हँसते हुए जा रहे थे। The child watched them intently अब वो बेचारा बहुत ही मन से उनको देखता है। And then he made a bold request और इस बार बहुत ही मन से जो है पूरा, पूरी हिम्मत जुटा के कहता है रिक्वेस्ट करता है I want to go on the round about मैं भी उस झूले पे जाना चाहता हूँ। प्लीज़ फादर मदर अपने फादर मदर से रिक्वेस्ट करता है प्लीज़ उसे भी, मुझे भी अलाउ कर दो, मुझे भी जाने दो। लेकिन उसके मम्मी पापा उसको पता है कि ऐसा नहीं करेंगे।